तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए बैच के पहले वीडियो में। जी हाँ, जैसा कि आप लोगों को पता है कि क्लास ट्वेल्थ का नया बैच स्टार्ट हो चुका है सेशन 2024-25 के लिए। यानी कि अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और आपका एग्जाम 2025 में होने वाला है तो फिर आप लोग Gyapan academy के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि स्टार्ट हो चुका है बैच सेशन 2024-25 के लिए, यानी कि 25 के एग्जाम के लिए। 2025 के बोर्ड एग्जाम के लिए आप लोगों को एकदम ज़बरदस्त और धुआंधार तरीके से तैयारी कराई जाएगी, प्रिपरेशन कराई जाएगी। और ये जो बैच होगा, यानी कि ये जो नया बैच है, ये पिछले वाले बैच से और भी ज़्यादा एनर्जेटिक, धुआंधार और धमाकेदार होगा, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। और जो गेस क्वेश्चन मैं कराती हूँ वही क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये तो खैर आप लोगों को पता ही होगा। आप लोग पिछले बैच देख सकते हैं, पिछले बैच के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका कमेंट जो है ना हमारे कमेंट बॉक्स में भरा पड़ा है, उनका रिव्यू अभी भी है हमारे कमेंट बॉक्स में, तो आप लोग जा कर देख सकते हैं। उनके कमेंट को और उनके रिव्यू को देखकर पता चलेगा कि जो हमारा अनुभव होता है ना, जो तजुर्बा आप यूँ कह सकते हैं, वो बहुत ही ख़तरनाक है। जी हाँ, जो क्वेश्चन मैं कराती हूँ गेस क्वेश्चन, वही आप लोग के फाइनल बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये सबसे बड़ी बात है। और मैं आप लोगों को बताई भी हूँ और आप लोगों को ये पता भी होना चाहिए कि Gyapan academy का एक फेमस शायरी है कि सिर्फ खंजर ही नहीं आंखों में पानी चाहिए, शर्म की आगाज़ है इसलिए तैयारी चाहिए। जुड़े रहिए Gyapan academy के इस प्लेटफॉर्म के साथ, क्योंकि टॉप ऑफ द बेस्ट बनने के लिए तजुर्बा पुरानी चाहिए। जी हाँ, तजुर्बा होना चाहिए टॉप ऑफ द बेस्ट बनने के लिए, और वो तजुर्बा आप लोग को कहीं और नहीं, सिर्फ और सिर्फ Gyapan academy पर ही मिल सकता है। तो आप लोग Gyapan academy के साथ जुड़ जाइए और क्लास ट्वेल्थ का एकदम ज़बरदस्त अंदाज में तैयारी कीजिए। 2025 के एग्ज़ाम को फोड़ कराना है और टॉप ऑफ द बेस्ट आपको ही बनना है, ठीक है ना। आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का, जैसे कि आज से न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, तो क्लास ट्वेल्थ का न्यू बैच भले ही मैं उर्दू सब्जेक्ट से स्टार्ट कर रही हूँ, लेकिन आप लोग ये मत समझिएगा कि मैं सिर्फ उर्दू सब्जेक्ट की तैयारी कराऊंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर Gyapan academy पर सिर्फ उर्दू सब्जेक्ट की नहीं बल्कि अदर लैंग्वेज सब्जेक्ट की भी तैयारी कराई जाएगी। यानी कि अगर आप ट्वेल्थ में हैं, ट्वेल्थ में आप कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना लिए हों, यानी कि किसी भी स्ट्रीम से आप क्यों ना हो, आप साइंस लिए हो, आर्ट्स लिए हो, कॉमर्स लिए हो, आप किसी भी स्ट्रीम से क्यों ना हो, किसी भी फैकल्टी से क्यों ना हो, लेकिन जो तीन लैंग्वेज सब्जेक्ट है ना, उर्दू हो गया, इंग्लिश हो गया और हिंदी, तो ये तीनों सब्जेक्ट यानी कि 300 मार्क्स की तैयारी यहाँ से करा दी जाएगी। यानी कि 300 मार्क्स यहाँ से पक्का आप लोगों को मिल जाने वाला है, ठीक है ना। तो ये जो उर्दू है, ये चाहे आप साइंस के स्टूडेंट हो, आर्ट्स के स्टूडेंट हो या कि या फिर आप कॉमर्स वाले स्टूडेंट हो, ये उर्दू सभी के लिए है। इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पर Gyapan academy से आप लोगों को लैंग्वेज सब्जेक्ट की तैयारी एकदम धुआंधार करा दी जाएगी, ठीक है ना। इंग्लिश, हिंदी और उर्दू, ये 300 यानी ये तीन सब्जेक्ट यानी कि 300 मार्क्स की तैयारी 300 में 300 दिलाने की हम लोग टारगेट रखते हैं।
उर्दू में रखिएगा एकदम हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है। हिंदी में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड उसमें भी लेकर चलना है, और इंग्लिश में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, यानी कि तीन सौ में तीन सौ टारगेट लेकर चलना है आप लोगों को, और पूरे लैंग्वेज सब्जेक्ट का जो फुल मार्क्स है हम आपको दिला कर रहेंगे, ठीक है ना। तो चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से क्यों ना हो, आप लोग जुड़ जाइए Gyapan academy के साथ, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा हो सके। आप लोग के पड़ोसियों में जितने भी लोग हैं, आप लोगों के छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी आप लोगों के दोस्त हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि ऑल सब्जेक्ट की तैयारी एकदम ज़बरदस्त अंदाज में कराई जाएगी, मतलब कि सारे लैंग्वेज सब्जेक्ट की तैयारी। एक तो तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है, उसके बाद से जो पीडीएफ दिया जाएगा वो सब बिल्कुल फ्री दिया जाएगा, एकदम फ्रेश ये बैच है, पिछले वाले बैच से एकदम ज़बरदस्त ये बैच चलेगा। Live classes plus fresh videos, fresh playlist और free PDF free of cost, ठीक है ना। तो यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट की बात आ गई है तो लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे इसी बात पर। फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ दिया जाएगा और जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा आप लोगों को उसका पीडीएफ जो है ना टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। टेलीग्राम से अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, सर्च करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोग के मोबाइल में ऐप होगा टेलीग्राम ऐप तो सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, नहीं तो अगर ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन को खोलकर लिंक पर क्लिक करके, ठीक है ना। तो वहाँ पर आप लोग को जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ डाल दिया जाएगा, ठीक है ना। तो सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो बस आप लोगों को यहाँ पर पैसा नहीं दे रहा है, पेड कोर्स के जरिए आप लोगों को तैयारी नहीं कराई जा रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रही है। तो इसके बदले में हम आपसे यही चाहते हैं कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि लाइव क्लास कब होता है मैम, आप कब कराती है, हमें तो पता ही नहीं चलता है, क्योंकि आप तक नोटिफिकेशन नहीं जाता है ना, क्योंकि आप भले ही हमारे वीडियोस को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब चैनल को नहीं किए हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी, भी कुछ भी हो, वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और सिर्फ आपको एक क्लिक करना रहता है, एक क्लिक करेंगे और आप लोग लाइव में जुड़ जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोज़ को शेयर कीजिए। वही मैं बोल रही हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जा रहा है, तो इसके बदले में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है वीडियोज़ को, ठीक है ना। आज का ये वीडियो स्टेटस ज़रूर लगना चाहिए, फटाफट स्टेटस लगा दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है, मतलब आप तो सब्सक्राइब कर लीजिए लेकिन दूसरों के पास भी शेयर कीजिए और दूसरों से भी सब्सक्राइब करवाइए, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का सिलेबस, क्योंकि सिलेबस पता रहेगा ट्वेल्थ क्लास में आप लोग को क्या पढ़ना है, उर्दू में कितना पढ़ना है, तभी तो आप लोग की तैयारी सिस्टमेटिक तरीके से हो पाएगी, ठीक है ना। कितना चैप्टर है आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में, कितने बुक पढ़ने हैं, क्या क्या पढ़ना है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, तभी तो आप लोगों की तैयारी एकदम धुआंधार होगी और पता चलेगा कि हम कितना टॉपिक कवर कर चुके हैं, कितना चैप्टर कवर कर चुके हैं और कितना बाकी है, कितना प्रिपेयर करना है, ठीक है ना। तो देखिए मैं लिख दी हूँ यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ न्यू बैच, for session 2024-25, ठीक है ना। यानी कि ट्वेल्थ क्लास का न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है सेशन 2024-25 के लिए। अगर आप लोग का एग्जाम 2025 में है तो जुड़ जाइए बिना किसी टेंशन के। टेंशन तो पढ़ाई का एक परसेंट भी नहीं लेना है, प्रिपरेशन का एक परसेंट भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप जुड़े हैं Gyapan academy के साथ तो ये भरोसे, इस विश्वास के साथ जुड़िए कि आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त अंदाज में होगी। और ये भरोसा और विश्वास बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी है, हम आपकी पूरी तरीके से एकदम ज़बरदस्त अंदाज में तैयारी करेंगे। तो जब आप लोग Gyapan academy को सब्सक्राइब किए हैं, जुड़ गए हैं ना, Gyapan academy का एक फैमिली मेंबर बन गए हैं, तो फिर आप लोगों को टेंशन को जो है ना अपने दिमाग से बाहर कर देना है, ठीक है ना। तो class twelfth Urdu new batch for session 2024-25 लिख दिया गया है। उर्दू सिलेबस है, यानी कि उर्दू का सिलेबस जानने वाले हैं। क्या पढ़ना है उर्दू में, सबसे पहले बात करते हैं ट्वेल्थ क्लास का उर्दू, क्या पढ़ना है उर्दू में। उर्दू का जो क्वेश्चन पेपर होता है, कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा जो ट्वेल्थ क्लास का उर्दू है ना, ये दो जगह से, इसमें दो चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है। एक तो उर्दू ग्रामर पढ़ना है और एक उर्दू बुक, यानी कि आप लोगों को उर्दू का जो ट्वेल्थ क्लास का बुक है उसको पढ़ना होता है। यानी कि जो क्वेश्चन पेपर होता है उर्दू का, ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का क्वेश्चन पेपर, उसमें दो जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक उर्दू बुक से और एक ग्रामर से। तो यहाँ पर इसी वजह से मैं लिख दी हूँ उर्दू को दो भागों में बांट कर बांट दी हूँ, यानी कि उर्दू में आप लोगों को दो चीज़ें पढ़नी है, एक ट्वेल्थ क्लास की उर्दू का बुक यानी कि उर्दू का किताब पढ़ना है और दूसरा उर्दू ग्रामर यानी कि उर्दू कवायद पढ़ना है। उर्दू कवायद से क्वेश्चन जो आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं वो थर्टी थ्री परसेंट पूछे जाते हैं, यानी कि तैंतीस परसेंट क्वेश्चन आप लोग के क्वेश्चन पेपर में उर्दू ग्रामर से रहते हैं, यानी कि उर्दू कवायद से तैंतीस प्रतिशत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और बचा जो sixty seven percent, sixty seven percent तो ये उर्दू बुक से पूछे जाते हैं क्वेश्चन, यानी कि तैंतीस परसेंट उर्दू कवायद से और उर्दू किताब से, यानी कि जो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का बुक है उससे सड़सठ परसेंट से सिक्सटी सेवन परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। अब बात आती है तो फिर बता दीजिए कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू, जो ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का बुक है उसमें कितने बुक हैं, मतलब कितने बुक हमें पढ़ने हैं, तो ज़्यादा नहीं पढ़ना है, मात्र एक बुक आप लोगों को पढ़ना है। जी हाँ, ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से क्यों ना हो, साइंस से हो, आर्ट्स से हो या फिर कॉमर्स से हो, किसी भी स्ट्रीम से, उर्दू तो अगर आपका हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स है तो अब तो हर ही जगह, मतलब सभी जगह जो है ना हंड्रेड मार्क्स ही रह रहा है, तो हंड्रेड मार्क्स आपका उर्दू है तो फिर आप लोगों को उर्दू का मात्र एक ही बुक पढ़ना है, उर्दू कहकशा, जिसका नाम क्या है, उर्दू कहकशा। देखिए लिख दी हूँ उर्दू कहकशा बुक, ठीक है ना। तो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में आप लोगों को मात्र एक ही बुक पढ़ना है जिसका नाम है कहकशा। और इसमें टोटल कितने चैप्टर हैं, तो टोटल चालीस चैप्टर है। अब घबराइए मत, आप लोग सोच रहे होंगे बाप रे चालीस चैप्टर, ये तो पूरा दिन निकल जाएगा, पूरा कितना हम चालीस चैप्टर को कैसे याद रखेंगे, आप लोग यही सोच रहे होंगे। लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं है, टेंशन लेने वाली एक परसेंट भी बात नहीं है यहाँ पर, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। ये चालीस चैप्टर पढ़ाने की और याद रखवाने की जिम्मेदारी हमारी है। ट्रिक के ज़रिए चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का जो है ना तरीका आप लोग को बताया जाए कि कैसे आप लोग याद रखेंगे चैप्टर और राइटर का नाम, ठीक है ना। और चालीस के चालीस चैप्टर को ऐसे पढ़ाया जाएगा कि कंप्लीट भी हो जाएगा और आप लोग को पता भी नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो चालीस चैप्टर देखकर घबराइए मत। ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक सिर्फ एक है जिसका नाम है कहकशां और इसमें टोटल 40 चैप्टर है और प्लस उर्दू कवायद। ये आप लोग को बस यही दो चीज़ आप लोग को कवर करना है, ठीक है। अब देखिए ये जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा उसका जो वीडियो होगा या फिर अभी ये वीडियो जो देख रहे हैं इसको, ये सभी वीडियोस आप लोग को कहाँ इकट्ठे मिलेंगे तो प्लेलिस्ट में मिलेंगे। ये जो चैनल है ना, लोगों पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो होम पेज खुल जाएगा। उसके बाद से आप जब प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे तो प्लेलिस्ट दिखेगा आप लोग को नया, जिसका नाम रहेगा क्लास ट्वेल्थ उर्दू सेशन 2024-25। इसी तरह हिंदी हो गया या फिर इंग्लिश हो गया, अदर सब्जेक्ट का भी प्लेलिस्ट बनेगा, जैसे कि क्लास ट्वेल्थ हिंदी है तो क्लास ट्वेल्थ हिंदी लास्ट में सेशन 2024-25 रहेगा, क्योंकि सेशन 2024-25 के लिए सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। अगर उर्दू है तो क्लास ट्वेल्थ उर्दू सेशन 2024-25, अगर इंग्लिश है तो class twelfth Urdu session, class twelfth English session 2024-25, अगर हिंदी है तो क्लास ट्वेल्थ हिंदी सेशन 2024-25, यानी कि लास्ट में सेशन 2024-25 रहेंगे और जितने भी सब्जेक्ट है उसकी तैयारी कराई जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो आप लोगों को नया प्लेलिस्ट देखने को मिलेगा तो प्लेलिस्ट का नाम क्या रहेगा, क्लास ट्वेल्थ उर्दू सेशन 2024-25। जैसे ही आप लोग प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे ना तो ऊपर ही दिखाई देगा क्लास ट्वेल्थ उर्दू सेशन 2024-25, और इसी प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज़ आप लोग को मिलेंगे। ये जो अभी आप लोग वीडियो देख रहे हैं ये भी वीडियो आप लोग को इसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे। और उर्दू का किताब जो कहकशां किताब है इसमें टोटल चालीस चैप्टर है, ये चालीस चैप्टर को जो पढ़ाया जाएगा तो उसका भी वीडियो इसी प्लेलिस्ट में डाल दिया जाएगा। ग्रामर जो पढ़ाया जाएगा तो ग्रामर का एक अलग प्लेलिस्ट बनेगा जिसका नाम रहेगा क्या, उर्दू ग्रामर सेशन 2024-25, ठीक है ना। यानी कि ये जो ग्रामर मैं पढ़ाऊंगी ये टेंथ और ट्वेल्थ दोनों को मिक्स करके कंबाइन करके पढ़ाऊंगी, यानी कि उर्दू ग्रामर टेंथ और ट्वेल्थ को एक साथ पढ़ाऊंगी क्योंकि दोनों क्लास का जो ग्रामर होता है वो लगभग सेम होता है, ठीक है ना। तो उर्दू ग्रामर सेशन 2024-25 ये प्लेलिस्ट का नाम रहेगा जिसमें उर्दू ग्रामर के सभी टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। और वो सभी टॉपिक टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, इसी वजह से कंबाइन करके उर्दू ग्रामर को पढ़ाया जाएगा टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए। तो जितने भी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी हैं, यानी कि जितने भी क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट हैं वो भी उर्दू ग्रामर सेशन 2024-25 यानी कि इसी प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तो भी आप लोग इसी प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे उर्दू ग्रामर को पढ़ने के लिए, ठीक है ना। तो I hope आप लोग को यहाँ तक तो समझ में आ गया। अब ज़रा बात कर लेते हैं कि ये जो उर्दू का किताब है, क्लास ट्वेल्थ का उर्दू का कहकशां का किताब, इसमें जो चालीस चैप्टर है इनके ये कौन कौन से चैप्टर है नाम मैं लिख दी हूँ ताकि आप लोग एक नज़र दौड़ा लें और पता चले कि कित कौन कौन से वो चैप्टर है, ठीक है, ताकि आप लोगों को एक तरह से ध्यान में आ जाए कि हाँ इतने सारे चैप्टर हैं जिसको हमें कवर करना है, ठीक है ना। तो चालीस चैप्टर का नाम मैं यहाँ पर वन बाई वन करके लिख दी हूँ और उर्दू कवायद में आप लोग को क्या पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं वो भी मैं यहाँ पर टॉपिक लिख दी हूँ, ठीक है ना। इसी को तो कहते हैं सिलेबस, जानना कि हमें क्या पढ़ना है, यही क्या होता है, सिलेबस कहलाता है, ठीक है। तो कहकशां के बुक में टोटल चालीस चैप्टर यहाँ पर लिख दिया गया है और उर्दू कवायद में जितना टॉपिक आप लोग को पढ़ना है वो यहाँ पर लिख दिया गया है। चलिए एक एक करके समझते हैं। देखिए जो चालीस चैप्टर है ना उर्दू के कहकशां के किताब में, उसमें सबसे पहला चैप्टर का नाम है नज़ीर अहमद की कहानी। ये आधा चैप्टर का नाम दे दिया गया है, मतलब स्पेस नहीं था, नहीं तो मैं पूरा फुल नाम लिख देती, टाइटल दे देती। फुल टाइटल है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है ना। तो ये पहले चैप्टर का नाम है। उसी तरीके से दूसरा चैप्टर है मिट्टी का तेल। तीसरा चैप्टर का नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, ठीक है। नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये जो पहला चैप्टर है ये एक खाका है। मिट्टी का तेल ये मजमून यानी कि निबंध है। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक ये भी निबंध है। चौथा चैप्टर का नाम है इंशाइया क्या है, ये भी एक निबंध है यानी कि मजमून है। उसी तरह पाँचवें चैप्टर का नाम है हिजरत। देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही होगी, इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ, आप लोग ज़रा उसको इग्नोर कीजिएगा और यहाँ पर फोकस कीजिएगा। पाँचवें चैप्टर का नाम क्या है? हिजरत, जो कि एक ये इंशाइया है। उसी तरीके से छठे चैप्टर का नाम है बाग व बहार, जो कि एक दास्तान है। ये सब कुछ आप लोगों को बताया जाएगा कि खाका किसे कहते हैं, मजमून किसे कहते हैं, दास्तान किसे कहते हैं, इंशाइया किसे कहते हैं, जब आप लोगों को चैप्टर पढ़ाऊंगी तो, ठीक है। तो इसके अगले वीडियो से आप लोगों का चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट हो जाएगा। और इसी तरह हर एक सब्जेक्ट जैसे कि हिंदी है, इंग्लिश है, उसका भी सबसे पहले आप लोग को सिलेबस बता दिया जाएगा। पहले वीडियो में सिलेबस बता दिया जाएगा, उसके बाद से अगले वीडियो से चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट कर दिया जाएगा, जिस तरह मैं उर्दू का कर रही हूँ। आज के इस वीडियो में, पहले वाले वीडियो में सिलेबस बता दे रही हूँ, अब इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें आप लोगों को चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट करूँगी, ठीक है ना, चैप्टर वन से वही बात है। सातवें चैप्टर का नाम है टोबा टेक सिंह, जो कि ये एक अफसाना है यानी कि कहानी है। आठवें चैप्टर का नाम है प्रॉमिस, उसी तरह भूले बिसरे गीत। दसवें चैप्टर का नाम है इब्राहिम सक्का। ग्यारहवें चैप्टर का नाम है गुबार खातिर से तीन खुतूत। अच्छा, एक और बात मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि urdu kahkasha की किताब में जो टोटल चालीस चैप्टर है, एक से लेकर चालीस तक मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ये जो चालीस चैप्टर है ना, इसको तीन भागों में बांट दिया गया है, यानी कि एक से लेकर ग्यारह चैप्टर को एक खंड में रख दिया गया है, जिसका नाम दिया गया है हिस्सा नस्र। क्या नाम दिया गया है? हिस्सा नस्र। मैं यहाँ पर लिख भी दे रही हूँ, ठीक है, हिस्सा नस्र। एक से लेकर ग्यारह चैप्टर जो है ना, इसको एक खंड में रख दिया गया है, यानी कि हिस्सा में रख दिया गया है, जिसका नाम दिया गया है, क्या रखा गया है? हिस्सा नस्र। हिस्सा नस्र में वो सभी चैप्टर को रखे जाते हैं जो आम बोल चाल की तरह लिखे गए हों, जैसे कि खाका हो गया, मजमून हो गया, कहानी हो गया। कहानी आम बोल चाल की तरह ही ना लिखे जाते हैं, जैसे कि हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं, एक राजा था, एक रानी थी, दोनों मर गए, ख़त्म हो गई कहानी। तो नॉर्मली बातचीत की तरह जो चीज़, जो सिर्फ लिखी जाती है उसको हिस्सा नस्र में रख देते हैं। तो मजमून आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, अफसाना जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरीके से अफसाना यानी कि कहानी लिखी जाती है, मजमून यानी कि निबंध उसी तरीके से खाका भी लिखा जाता है, दास्तान भी उसी तरीके से। तो इसी वजह से इसको हिस्सा नस्र में डाल दिया गया है। अब देखिए, जो शेर और शायरी के अंदाज में सिर्फ लिखी जाती है उसको हिस्सा शायरी में रख दिया जाता है, जैसे कि नज़्म यानी कि कविता को शायरी के अंदाज में लिखा जाता है, उसी तरीके से गज़ल शायरी के अंदाज में लिखी जाती है, मर्सिया शायरी के अंदाज में लिखी जाती है, ठीक है। तो ये जो अगला चैप्टर है बारह से लेकर बारह से लेकर सत्ताईस चैप्टर, बारह से लेकर सत्ताईस चैप्टर तक जो है ना, ये सभी चैप्टर को एक अलग हिस्से में, एक अलग खंड में रख दिया गया है, जिसका नाम है हिस्सा शायरी। तो यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, ये बारह से लेकर, देखिए एक से लेकर ग्यारह चैप्टर को क्या कहा गया है, मतलब एक से लेकर बारह, एक से लेकर ग्यारह चैप्टर को हिस्सा नस्र के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। और बारह से लेकर सत्ताईस चैप्टर, बारह से लेकर सत्ताईस चैप्टर तक के सभी चैप्टर को हिस्सा शायरी के अंतर्गत रख दिया गया है। क्यों रखा गया है हिस्सा शायरी के अंतर्गत? क्योंकि ये जितने भी चैप्टर है ये शायरी के अंदाज में लिखे गए हैं। गुफ्तगू नज़्म है यानी कि शायरी के अंदाज में लिखी गई है। उसी तरह गज़ल देखने को मिलेंगे, मरसिया देखने को मिलेंगे, मरसिया इधर है, ठीक है, यारब चमने नज़म को गुलजार रम कर। उसके बाद से ये सभी नज़्म यानी कि कविता है। तो ये सभी चैप्टर जो है ना शायरी के अंदाज में लिखे गए हैं। इसी वजह से बारह से लेकर सत्ताईस चैप्टर को हिस्सा शायरी के अंतर्गत रख दिया गया है, मतलब इसको एक अलग हिस्सा बना दिया गया है। तो पहला हिस्सा हो गया हिस्सा नसर और दूसरा हिस्सा हो गया हिस्सा शायरी, ठीक है। अब जो बचा अट्ठाईस से लेकर चालीस चैप्टर, अट्ठाईस से लेकर चालीस चैप्टर को एक अलग हिस्से में रख दिया गया है, जिसका नाम रखा गया है क्या, मज़ीद मुताले के लिए। मज़ीद मुताले के लिए नाम ही है मज़ीद मुताले के लिए, यानी कि एक्स्ट्रा आप लोगों को पढ़ने के लिए दिया गया है और इससे नो डाउट क्वेश्चन पूछे जाते हैं मज़ीद मुताले के लिए। आप लोग सोच रहे होंगे कि इससे ये मज़ीद मुताले के लिए यानी कि एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए दिया गया है तो इससे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। मज़ीद मुताले के लिए मैं लिख भी दे रही हूँ यहाँ पर अट्ठाईस से लेकर चालीस चैप्टर तक, नाम क्या रखा गया है, मज़ीद मुताले के लिए। फास्ट लिख रही हूँ तो थोड़ा सा राइटिंग ख़राब हो सकती है, लेकिन आप लोगों को समझना है, यहाँ पर भावनाओं को समझना है, ठीक है। तो अट्ठाईस से लेकर चालीस चैप्टर जो है ना ये एक्स्ट्रा आप लोगों को पढ़ने के लिए दिया गया है और इससे नो डाउट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये कभी भी ऐसा भ्रम में आप लोग नहीं रहिएगा कि इस अट्ठाईस से लेकर चालीस चैप्टर जितने भी है उससे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, ये आपकी गलतफहमी होगी, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक से लेकर पूरा चालीस आप लोगों को चैप्टर पढ़ना है और पूरा कमांड करना है, और कमांड करवाने की जिम्मेदारी हमारी है, यानी कि प्रिपरेशन करवाने की जिम्मेदारी हमारी है, आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। तो कहाँ तक थे हम लोग, ग्यारह हो गया। बारहवें चैप्टर का नाम है गुफ्तगू, तेरहवें चैप्टर का नाम है मेरा सफ़र, चौदहवें चैप्टर का नाम है खेती, पंद्रहवें चैप्टर का नाम है बर्क़ कलीसा, सोलहवें चैप्टर का नाम है मुतशायर, उसी तरह सत्रहवें चैप्टर का नाम है हम नहीं जानते। तो ये सभी जो है ना यहाँ से लेकर बारह से लेकर सोलह तक ये सभी न बारह से लेकर सत्रह तक ये सभी नज़्म यानी कि कविता है, ठीक है। उसी तरीके से अब देखिए अट्ठारह से लेकर तेईस चैप्टर तक ये सभी गज़ल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। पहला गज़ल चैप्टर नंबर अट्ठारह में दे दिया गया है, दूसरी गज़ल चैप्टर नंबर उन्नीस में डाल दिया गया है। तो ये जो दोनों गज़ल है ये मिर्ज़ा गालिब की गज़ल आप लोगों को पढ़नी है। उसी तरीके से अगला दो जो गज़ल दिया गया है वो यगाना चंगेज़ी का दिया गया है, यगाना चंगेज़ी की गज़ल पढ़नी है। उसी तरीके से खलीलुर रहमान आज़मी की दो गज़ल पढ़नी है, ठीक है। तो यहाँ तक तो तेईस चैप्टर कंप्लीट हो जा रहा है। उसके बाद से चौबीस चैप्टर का नाम है गम अरशद, जो कि एक क़ता तारीख़ है। क़ता तारीख़ किसे कहते हैं ये आप लोगों को बताया जाएगा। क़ता तारीख़ यहाँ पर वाहिद नज़ीर की दो पढ़नी है। पहला क़ता तारीख चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव में रख दिया गया है और दूसरा क़ता तारीख को चैप्टर नंबर ट्वेंटी सिक्स में रख दिया गया है।
सत्ताईसवें चैप्टर का नाम है यारब चमन नज़म को गुलजार इरम कर। ये एक मरसिया है जो कि आप लोग को बताया जाएगा कि मरसिया किसे कहते हैं, चैप्टर पढ़ाया जाएगा तो ठीक है। अट्ठाईस नंबर चैप्टर का नाम है मैं यूनिवर्सिटी में। उनतीसवें चैप्टर का नाम है फसाना अजायब। अगला चैप्टर है क्वारंटीन। अगला चैप्टर है कामिल इनकलाब, फिर शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, फिर आवारा, ठीक है। ये सब नज़्म है, मतलब कामिल इनकलाब और शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, आवारा, ये तीनों नज़्म है और उसके बाद से ये अफसाना है, ठीक है। फसाना अजायब ये दास्तान है। और चौंतीस पैंतीस ये दोनों चैप्टर में दो गज़ल आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि वली दखनी की है, यानी कि वली दखनी की गज़ल आप लोगों को पढ़नी है और रासिख अज़ीमाबादी की दो गज़ल आप लोगों को पढ़नी है। बहुत आसान है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, चालीस का चालीस चैप्टर का नाम बता दे रही हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हाँ ये ये चैप्टर है। ये चैप्टर देखकर आप लोगों को घबराना नहीं है, बहुत आसान है, वो आप लोगों को पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि तज़हीक रोज़गार, यानी कि चैप्टर नंबर थर्टी एट का नाम क्या है, तज़हीक रोज़गार। और उसके बाद से थर्टी नाइन चैप्टर का नाम है साथी हाथ बढ़ाना। और लास्ट चैप्टर चालीस नंबर चैप्टर है कि तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, गीत है, ये आप लोगों को लास्ट में गीत भी पढ़ना है। तो ये हो गया फाइनली चालीस चैप्टर, आप लोगों को चालीस चालीस का चालीस चैप्टर का नाम दिख गया होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ज़्यादा कवायद की, यानी कि उर्दू ग्रामर की। इसमें कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं तो देखिए लिख दी हूँ मैं। सबसे पहले तो आप लोग को हर्फ को पढ़ना है, हर्फ किसे कहते हैं और हर्फ के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आप लोग को पढ़ा दिए जाएंगे, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर लफ्ज़ को पढ़ना है कि लफ्ज़ किसे कहते हैं और लफ्ज़ के अलग अलग टाइप है, लफ्ज़ के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी कवर करा दिए जाएंगे, जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस आप लोग को उर्दू ग्रामर पढ़ने के लिए, मतलब उर्दू ग्रामर का जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर कि, किसी भी तरह किसी भी सब्जेक्ट का वीडियो अपलोड हो, तुरंत आप लोगों को देख लेना है और पूरा कंप्लीट वीडियो कर लेना है। क्योंकि अगर आप लोग तुरंत नहीं देखते हैं, ये सोचेंगे कि कल देख लेंगे या फिर थोड़ी देर के बाद देख लेंगे, तो फिर वो चीज़ टल ही टल जाती है, यानी कि फिर उसको आप अगले समय मतलब देख नहीं पाते हैं, आप लोग को टाइम नहीं मिल पाता है। फिर एक दिन अग, अगले दिन एक और वीडियो अपलोड हो जाता है, तो फिर दो वीडियो रिमेनिंग हो जाता है, उसके बाद से फिर अगले दिन भी आप नहीं देख पाते हैं। तो इस तरह से बहाना करते करते जो है ना, अब आपके पीछे आप जो है ना कम से कम चार पांच वीडियो को मिस कर देते हैं, यानी कि चार पांच वीडियो देखना बाकी रह जाता है और इस तरह से आप लोगों का सिलेबस जो है ना अधूरा हो जाता है। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो आप लोग तुरंत देख लिया कीजिएगा और पूरा वीडियो देखकर हर एक टॉपिक को कवर कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट में आप लोगों को ये सारा टॉपिक पढ़ाया जाएगा, तो वीडियो डाल दिया जाएगा, ठीक है। जुमला किसे कहते हैं और जुमला के अलग अलग टाइप को पढ़ना है, यानी कि सेंटेंस पढ़ना है आप लोगों को, वो भी पढ़ा दिया जाएगा। इस्म जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इस्म से ज़्यादा क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस्म को आप लोगों को पढ़ना है, जिसको हिंदी में कहा जाता है संज्ञा और इंग्लिश में कहते हैं नाउन, ठीक है। और इस्म की अलग अलग टाइप। उसके बाद से ज़मीर है, यानी कि प्रोनाउन, हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम, तो ज़मीर को पढ़ना है। फिर फ़ेल को पढ़ना है, यानी कि वर्ब क्रिया, फ़ेल किसे कहते हैं और फ़ेल के अलग अलग टाइप हैं। वाहिद जमा यानी कि सिंगुलर और प्लूरल, एक वचन और बहुवचन। इससे क्वेश्चन नो डाउट आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन वाहिद जमा का आप लोग को ट्रिक बताया जाएगा कि वाहिद जमा लफ्ज़ को पहचानने का क्या ट्रिक है, ठीक है। ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक, मतलब यूट्यूब पर ऐसा आप लोगों को कोई ट्रिक नहीं बताया होगा जैसा ट्रिक मैं आप लोगों को बता दूंगी वाहिद जमा को याद रखने का, क्योंकि मैं खुद बोलती थी पहले कि वाहिद जमा को याद रखने का कोई ट्रिक नहीं है, मतलब वाहिद से जमा बनाने का कोई ट्रिक नहीं है, लेकिन खुद हमारे ही रिसर्च पर मैं खुद कुछ दिनों तक बहुत ज़्यादा रिसर्च की और उसके बाद से मुझे एक ऐसा ट्रिक मिला जिसके ज़रिए आप आसानी से वाहिद जमा लफ्ज़ को याद कर सकते हैं। तो वही ट्रिक मैं जब आप लोगों को वाहिद जमा लफ्ज़ पढ़ाऊँगी तो बता दूँगी, ठीक है। हालांकि ऑलरेडी मैं ज्ञापन एंट्रेंस अकेडमी पर पढ़ाई हूँ वाहिद जमा, तो वहाँ पर बता चुकी हूँ ये ट्रिक। भले ही हमारे बताने के बाद कहीं दूसरे चैनल से आप लोगों को वो ट्रिक देखने को मिल जाए, लेकिन याद रखिएगा जो जो ओरिजिनल होता है, जो रियल होता है, वो रियल ही होता है, ठीक है ना। तो वाहिद जमा को लेकर आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, इसका ट्रिक आप लोग को बता दिया जाएगा। उसके बाद से अगला टॉपिक है जिन्स। जिन्स यानी कि जेंडर, और हिंदी में कहा जाता है लिंग। इसी में आप लोगों को मुज़क्कर मुअन्नस पढ़ना है, यानी कि स्त्रीलिंग पुल्लिंग। तो मुज़क्कर और मुअन्नस को भी पहचानने का ट्रिक बता दिया जाएगा। देखिए जिस जिस टॉपिक का ट्रिक बन सकता है, मैं कोशिश करती हूँ कि पूरा ट्रिक आप लोगों को बनाकर प्रोवाइड करूँ। ट्रिक बनाकर आप लोगों को मतलब ज़्यादा रट्टा मारने की जरूरत ना पड़े, ट्रिक बनाकर आप लोगों को दे दिया जाए ताकि आप लोग ट्रिक से ही याद कर लें। तो जिस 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 टॉपिक का ट्रिक बन सकता है आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। ज़िद और मुतज़ाद लफ्ज़ को याद रखना होगा आप लोगों को, मतलब ज़िद और मुतज़ाद ये टॉपिक है। ज़िद का मतलब क्या होता है, अपोजिट वर्ड, विपरीतार्थक शब्द आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे, तो ये टॉपिक आप लोगों को पढ़ना है। उसके बाद से मुतरादिफ लफ्ज़ यानी कि पर्यायवाची शब्द, आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे ना पर्यायवाची शब्द, तो वही पर्यायवाची शब्द हिंदी में बोलिए और उर्दू में मुतरादिफ बोलिए, बातें किए, तो ये मुतरादिफ एक टॉपिक है, पढ़ना है। उसके बाद से लास्ट में है मुहावरा। मुहावरा से भी आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये उर्दू कवायद के टॉपिक थे। I hope आप लोगों को पूरा उर्दू का सिलेबस समझ में आ गया होगा। ये था क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का सिलेबस, ठीक है। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें सिलेबस समझ में आ गया है, अब हम पढ़ाई करने के लिए नहीं कि अब हम लोग चैप्टर पढ़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगला वीडियो का हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। आप एकदम एनर्जी के साथ स्टार्ट कीजिए मैम, कमेंट में लिख कर बताइए। और वीडियो को अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके इसी बात पर शेयर कर दें, ठीक है ना। फटाफट शेयर कर दें, सभी स्टूडेंट को आप लोगों को जोड़ देना है Gyapan academy के इस प्लेटफॉर्म से, ताकि तैयारी एकदम धुआंधार अंदाज में हो, ठीक है। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करके जितने भी क्लास टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ, सभी क्लास के स्टूडेंट को आप लोग Gyapan academy से जोड़ देना है, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। लेकिन लेकिन इसका पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इसका पीडीएफ ले लीजिएगा। वहाँ पर भी आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं, नहीं तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ही लेकर रख लीजिए। मैं तो कहूँगी, मतलब मैं ये कहना चाहती हूँ कि चाहे आप किसी भी तरीके से कंटेंट ले रहे हो, चाहे आप स्क्रीनशॉट ले रहे हो या फिर पीडीएफ ले रहे हो, जीरोक्स करवा ले ज़रूर। जीरोक्स करवा कर रखे रहेंगे तो अंडरलाइन करके आप लोग हाईलाइट करके प्रैक्टिस करते रहेंगे, रिवीजन करते रहेंगे और जब चाहे आप लोग देख सकते हैं अगर जीरोक्स निकलवा कर रखे रहेंगे तो, ठीक है। तो मैं कहूँगी कि आप लोग स्क्रीनशॉट लें या फिर पीडीएफ लें टेलीग्राम चैनल से जुड़कर। अगर नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं, नहीं तो जैसा कि मैं आप लोग को बताई सर्च करके भी जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल से। तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए या फिर स्क्रीनशॉट ले लें, कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करती होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो एक बार फिर से कह रही हूँ मैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, पढ़ते हुए, पढ़ाते हुए, हंसते हुए और हंसाते हुए, मतलब कि हम लोग हंसते हंसाते हुए पढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक परसेंट भी टेंशन लेकर नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि जब आप लोग टेंशन और प्रेशर लेकर पढ़ते हैं तो चीज़ें अच्छे तरीके से आप लोग के माइंड में फिट नहीं होती है, लंबे समय तक याद नहीं रहती है। तो आराम से हंसी खुशी के साथ पढ़ना है, एक परसेंट भी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो अब हम लोग अगले वीडियो में चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, पढ़ना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल आप लोग तैयार रहिएगा, थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा। हो सकता है कि मतलब बीच में एक दो दिन एब्सेंट हो जाए, वीडियो अपलोड ना हो, तो उस वक्त आप लोग को घबराना नहीं है, इंतज़ार नहीं करना है कि मैम वीडियो अपलोड करेंगी तभी हम पढ़ेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर वीडियो एब्सेंट हो जाता है, एक दो दिन नहीं अपलोड हो पाता है, तो आपको जो पहले पढ़ाया जा चुका रहेगा उसको पढ़कर रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। और जब वीडियो अपलोड होगा तो फिर से नए नए टॉपिक को पढ़ लीजिएगा। तो बस यही बात है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।